किताब Artificial Intelligence, A Modern Approach, 4th Edition लेखक Stuart Russell और Peter Norvig Artificial Intelligence, A Modern Approach Stuart Russell और Peter Norvig द्वारा लिखी गई एक अत्यंत महत्वपूर्ण और व्यापक किताब है जो Artificial Intelligence, AI के सिध्धानतों, तक्नीकों और अनुप्रयोगों पर आधारित है यह किताब AI के क्षेत्र में एक प्रमुक टेक्स्ट बुक मानी जाती है और इसके चौथे संसकरण में नवीनतम शोध, विकास और तक्नीकी प्रगती को शामिल किया गया है इस पुस्तक में AI के विभिन आयामों, जैसे Machine Learning, Deep Learning, नैतिकता और तर्क शक्ती पर गहराई से चर्चा की गई है किताब की शुरुवात में AI की मूलभूत परिभाशा दी गई है और इसके एतिहासिक विकास का वर्णन किया गया है AI का उद्देश ऐसी मशीनों का निर्मान करना है, जो मानव की तरह सोच सकें, सीख सकें और निर्णय ले सकें उदाहरण शतरंज खेलना जहां कम्प्यूटर एक मानविये खिलाडी से मुकाबला करता है, AI का एक प्रारंभिक उदाहरण है IBM के Deep Blue ने 1977 में विश्व शतरंज चैंपियन Gary Kasparov को हराया यह AI की बड़ी उपलब्दी थी तो, Search Algorithm, Search Algorithms AI में Search Algorithm का महत्व अत्यधिक है यह तब काम आता है जब कोई AI एजेंट किसी समस्या का समाधान खोजने की कोशिश कर रहा होता है इसमें Breath First Search, Depth First Search और A Algorithm जैसे तकनीकों पर चर्चा की गई है उदाहरण गूगल मैप्स जैसे अप्लिकेशन जो सबसे तेज रास्ता ढूंडते हैं AI के Search Algorithm का उप्योग करते है 3. Machine Learning Machine Learning AI का एक प्रमुक हिस्सा है जिसमें मशीने बिना किसी स्पष्ट प्रोग्रामिंग के डेटा के आधार पर सीखती है इस अध्याय में Supervised Learning, Unsupervised Learning और Reinforcement Learning की चर्चा की गई है उदाहरण Netflix या YouTube जैसी स्ट्रीमिंग सेवाओं द्वारा दी गई अनुशन साएं Recommendations Machine Learning Algorithm पर आधारित होती हैं जो उप्योग करताओं के पिछले देखने के इतिहास से सीखती हैं 4. तरक और ज्ञान अभिव्यक्ती Logic and Knowledge Representation AI में ज्ञान को संरचित तरीके से प्रस्तुत करना और उस पर तरक करना बहुत महत्वपूर्ण है यह हिस्सा AI Systems में Logic, Predicate Logic और Probabilistic Logic की भूमिका पर चर्चा करता है उदाहरण Medical Diagnosis में AI का उप्योग जहां AI प्रणाली डॉक्टरों द्वारा दिये गए लक्षणों के आधार पर बीमारियों की पहचान कर सकती है यह तरक और ज्ञान अभिव्यक्ती की तक्नीकों का उप्योग करता है 5. Natural Language Processing NLP NLP AI का वह हिस्सा है जो कम्प्यूटरों को मानव भाषा को समझने और प्रसंसकरण करने में सक्षम बनाता है इसमें वाक्य रचना, सिंटैक्स, शब्दार्थ, सिमैंटिक्स और भाषाई सनरचना की व्याख्या की गई है उदाहरण Alexa और Siri जैसे Virtual Assistant NLP का उप्योग करते हैं ताकि वे उप्योग करताओं की आवाज को समझ सकें और उसे सही ढंग से संसाधित कर सकें 6. Computer Vision Computer Vision में AI सिस्टम को ऐसी क्षमता दी जाती है जिससे वे छवियों और वीडियो को समझ सकें इसमें Image Recognition, Object Detection और Face Recognition जैसी तकनीकों पर चर्चा की गई है उदाहरण Facebook और Google Photos में Face Recognition तकनीक का उप्योग AI द्वारा किया जाता है जो तस्वीरों में लोगों की पहचान करता है 7. Robotics and Intelligent Agents AI का एक बड़ा हिस्सा Robotics में है जहां बुद्धिमान एजेंट्स, Intelligent Agents का निर्मान किया जाता है जो अपने वातावरण से बातचीत कर सकते हैं और स्वायत रूप से निर्णय ले सकते हैं उदाहरण स्वचालित Vacuum Cleaner Roomba एक बुद्धिमान एजेंट का उदाहरण है जो कमरे में घूम कर सफाई करता है और बाधाओं से बचता है 9. Deep Learning Deep Learning Deep Learning AI का एक उन्नत क्षेत्र है जिसमें Neural Networks का उपयोग करके जटिल समस्याओं को हल किया जाता है यह अध्याय डीप Neural Networks, Convolutional Neural Networks, CNNs और Recreant Neural Networks, RNNs पर चर्चा करता है उदाहरण Deep Learning का उपयोग स्वचालित Image Captioning, Speech Recognition और स्वायत्त वाहनों में किया जाता है जहां मॉडल अपने अनुभव से सीख कर बहतर परिणाम प्रदान करता है 10. Artificial General Intelligence AGI AGI वह अवधारणा है जिसमें AI को इतनी क्षमता दी जाती है कि वह किसी भी प्रकार की बौधिक कार्यक्षमता को कर सके ठीक वैसे ही जैसे एक इनसान करता है वर्तमान AI Systems विशेश कार्यों में कुशल है लेकिन AGI वह स्थिती है जब AI सामान्य बौधिक कारयों में इंसानों की बराबरी करेगा उदाहरण एक AI सिस्टम जो नकेवल शतरंज खेल सकता है बलकि संगीत भी बना सकता है कविता लिख सकता है और वैज्ञानिक शोध कर सकता है वह AGI का एक आदर्श उदाहरण हो सकता है निशकर्ष Artificial Intelligence, A Modern Approach AI की दुनिया में गहराई से उतरने के लिए एक आदर्श पुस्तक है यह न केवल तकनीकी पहलूँ को विस्तार से बताती है बलकि AI के नैतिक और सामाजिक प्रभावों पर भी चर्चा करती है इस चौथे संसकरण में Machine Learning, Deep Learning और AI के नवीनतम विकासों को शामिल किया गया है आउडियो बुक के रूप में यह उन श्रोताओं के लिए उप्योगी होगी जो AI के सिध्धानतों और व्यावहारिक अनुप्रयोगों को गहराई से समझना चाहते है